हलो साथियो जैहिंद, स्वागत आप सभी का दिल्ली प्लिस कॉंस्टेबल के एक नए वीडियो में साथियो इस वीडियो के अंदर सबसे पहले तुम आप से पूछना चाहूँगे कि कैसे हैं आप सभी उमीद करता हूँ आप सभी सवस्थ होंगे, हेल्दी होंगे, आप सभी ने फिजिकल की तयारी अच्छे से कर ली होगी साथियो इस वीडियो के दोरान मैं बात करने वाला हूँ कटोफ के बारे में कटोफ आगे नहीं बढ़ेगी, आप सभी को सिर्फ मेरी कुछ बाते सुननी है आप सभी के लिए एक जरूरी डॉकोमेंट्स जो आप सभी को ले के जाना है अगर ये डॉकोमेंट्स आप लेकर चले गई, तो आप सभी को फिजिकल करने से कोई नहीं रोग सकता है फीजिकल करना है तो कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी है वो बातें इस वीडियो के दोरान हम डिसकस करेंगे आप सभी वीडियो के अंदर बने रहना सबसे पहले तो 28 जून फीजिकल वाले सभी कंडिडेट्स को अपनी इस फेमिली की तरफ से वेरी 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 बेस्ट अपलक सातियो आप सभी साती जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट सेक्शन के अंदर 28 जून वाले सभी सातियों के लिए बेस्ट अपलक जुरूर बोलना 28 जून वाले सभी candidates को मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आपको बिना गबराई, बिना किसी tension लिए, बिना किसी से डरे बिना किसी गबरायट के आप सभी को physical qualify करना है आप सभी के साती होंगे, आप सभी से physical वहाँ पर qualify करवाने के लिए आपको बिलाए गया है, ओके, आप सभी को ये target दिमाग के अंदर set कर लेना है कि हमें physical qualify करना ही है, तुकि आप सभी ने इतनी दिनों तक मैनत की है उस मैनत का आज रंग दिखाने को आपको सबसे बड़ा मोका मिला है इस मोके को चूक मत जाना सभी सातियों से ये भी request है कि जैसे आप physical करके बाहर निकलो, अपना experience से आप आकर comment section के अंदर या फिर community post में आपको post मिल जाएगी वाँ पर आपकर जरूर बताना ताकि आप से next day वाले सातियों की help ओपाए चलिए वीडियो को start करते हैं, सबसे पहले point के पर तुमें यही discussion करूँगा कि एक जरूरी documents है, आप सभी साती इसको मत बूल जाना और वो document है ये आपने जो documents है, अपनी qualification के documents ले लिए होंगे सातियों लेकिन ये documents मत बूल जाना, माता पिता का आशिरवाद क्योंकि आप सभी के लिए, जो भी आपने documents लिए है, वो सिर्फ फे formality के लिए है, आपको physical के अंदर डाल देंगे, आपको physical देने की अनुमती मिल जाएगी, लेकिन physical pass करवाने में कही ना कहीं सबसे बड़ा हाथ होगा तो इन्हें का होगा, क्योंकि ये अपने बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा दुआ करते हैं कि हमारा बच्चे ने इतने दिनों तक मैनत की है, बगवान इनको physical अच्छे से qualify जरूर करवाए अपने माता-पिता का अशिर्वाद लेकर निकलना सातियो, आपको physical के अंदर कोई बादा नहीं आएगी, ये मेरा खुद का experience है मेरा खुद का experience किया हुआ है ये कि माबाप का अशिर्वाद लेने के बाद में, आप सभी की जो भी बादा हैं, वो अपने आप ही दूर हो जाती है physical का क्या है, documents का क्या है, वो तो सभी आपको एक बार entry दिलाने के लिए होते हैं लेकिन physical करते हुए, दोड़ते हुए, long jump लगाते हुए, heart अपनी नपवाते हुए, आप सभी के साथ में एक ही चीज खड़ी रहेगे, और वो खड़ी रहेगे माबाप का अशिर्वाद तो माताफिता का शिर्वाद लिए भी ना, घर से मत निकलना, और जो भी physical दावग अपने साथ में अपने parents को लेकर गए है, physical में जाते वक्त भी अपने मामी पापा का शिर्वाद जरूर लेके जाना चलिए सबसे पहले, हमने इस point के उपर discuss कर लिया है, कर लेते हैं इस point के उपर, कि आप सभी सात्यों को मैं एक point यहाँ पर कहना चाओंगा, कि कटोफ को लेकर जिनके भी दिमाग में अभी tension है, वो बाहर निकाल देना कटोफ के लिए मैं एक बात कहना चाओंगा, बाद आये है कोरव दलसी, इन सब पर तुम कूच करो, अर्जुन सा योद्धावन कर, गांडिव लेकर तूट पड़ो सात्यों एक चीज यहाँ पर कहना चाओंगा, कि जब अर्जुन के गुरु द्रोनाचारिय जी ने गहाँ पर अर्जुन से पूछा था कि अर्जुन आप चिडिया की आँख पर निशाना लगए और फिर उन से पूछा कि हे अर्जुन आपको क्या दिखाई दे रहा है, त लेकिन मेरे सामने एक टार्गेट है, वो मैं फथे कर के रहूंगा और वो टार्गेट मेरा यह है कि मुझे फिजीखल कौलीफाई करना है, हर हाल में क्यूंकि मैंने मैंनत की अबको मैंने रहता हूँ, बाद कि मैं बाद में देखूंगा अगर इस confidence के साथ में आप फिजिकल के अंदर उत्रोगे आपको कोई नहीं हरा सकता है कोई भी नहीं हरा सकता है आप 100% क्वालिफाइ करके आओगे फिजिकल को बाहर निकल कर कहोगे कि सर रियली में हमें इतना motivation मिला था और हम फिजिकल क्वालिफाइ करके आए हैं और हम फिजिकल 100% क्वालिफाइ करके रहेंगे ये बात भी आप comment section के अंदर comment जरूर कर देना क्योंकि अगर आप भी आपके दिमाग में ये cut off को लेकर ये रहेगा कि कितनी बड़ेगी मेरा नमर आ क्वालिफाइ करो क्योंकि वो भी आपकी तरह कभी student थे तो आप सभी को गबराना नहीं है आप सभी अच्छे से physical क्वालिफाइ करना जिनके पास में जो भी documents है वो लेकर निर्दारित समय के उपर आप physical ground के अंदर उपस्तित हो जाना साथ में कुछ candidate पूछ रहे थे कि sir हम अंदर अपने parents को भी लेकर जा सकते हैं या पिर अपने साथी को ले जा सकते हैं क्या तो आपको ground के बाहर ही उनको छोड़ना होगा बाहर अपना जो भी ज़रूरी documents वो साथ में ले जाना और bag वगेरा वो बाहर उनको दे देना या फिर bag अप अंदर लेकर जा सकते हैं उस करना है क्या चीज नहीं खानी है वो सभी इन चीजों को द्यान वे रखने ना त्यूंकि आपके साथ अभी आपके पास में शिरफ और शिरफ 28 जून का समय आने में कोई ज्यादा टाइम नहीं बचा है 28 जून का वो दिन जिसके लिए आपने इतने दिनों से मैनत की थी 6 महीन से मैनत की थी वो आपका दिन आ चुका है आप सभी को फीजिकल क्वालिफाई अच्छे से करना है इस बात का द्यान रखना कि आप अपना एक्स्पिरेंस जुरूर शेयर करना आप सभी साथी कम्यूनिटी पोस्ट के अंदर आपको पोस्ट मिल जाएगी वहाँ पर अपना जो आप एक्स्पिरेंस वहाँ पर करके आओ जो भी फीजिकल के अंदर आपको बातों जो इस्टेप बाई स्टेप आपको फेस करना पढ़ रहा है वो आपको कमेंट सेक्षन के अंदर जुरूर बता दिना ताकि आपसे नेक्स्ट डेवाले साथियों के हम हेल्प कर पाए आप सभी साथियों के लिए फिर से वेस्ट ओप लग भगवान से उम्मीद है कि आप सभी फीजिकल अच्छे से क्वालिफाइ करके हैं और खुशी खुशी अपना फीजिकल क्वालिफाइ करके हैं अपना कया लखना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर धन्यवाद